नमश्कार स्वागत है आपका अमारे चैनल नेक्स्ट नाइन स्प्रीचुल में और मैं हूँ आपके साथ आर्दी रोजाना की तरह एक बार फिर से हादिर है अपना स्पेशल प्रोग्राम आज का राशी फल लेकर जहां हम आपको बताते हैं कि आज का आपका दन किस प्रकार से खुसरने वाला है पर उससे पहले आपको बता दे कि राशी फल का व्यक्ति की जीवन में बहुत महत्व होता है राशी की अनुसा व्यक्ति की स्वभाब और उसके भविश्य के बारे में आसानी से जाना जा सकता है और तो और आपको ये भी बता दें कि राशी फलका निर्मान ग्रहनक्षत्रों की बदलती चाल की वज़ा से होता है जब जब ग्रहनक्षत्रों की चाल ही बदलाव आता है तो इस वेक्ति के जीवन में भी कई तरह के बदलाव आते हैं और प्रहनक्षत्रों की चाल में हमेशा ही बद्लाव होता है जिसकी वज़ा से हर व्यक्ति का प्रतेक दिन एक समान नहीं होता और आज 30 जनवरी वीरवार का शुब दिन है और आज भगवान विश्नु की कृपा से कुछ राश्यों की जोलिया जो है वो खुशियों से भरने वाली है तो चलिए आपको बताते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आज का दिन आपकी जीवन में क्या-क्या बादाव लेकर आ सकता है आपके इन सभी सवालों का जवाब अबाब को आच की राशी फल में मिलने जा रहा है तो शुरुवात करते हैं मेश राशी के साथ मेश राशी वाले जात्कों के लिए कहा जा रहा है कि अब आप लोगों को पडोसियों का साथ मिलने वाला है जी हाँ भाई बहनों का साथ मिल रहा है और मिला जुला कर बात करें तो आज आप जिस रिष्टे की तलाश में है उस रिष्टे की आपको फ्राप्ती हो सकती है करियर में आपका नया मोडा ता हुआ दिखाई दी रहा है व्रिशब राशी व्रिशब राशी वाले लोगों को आज अपने कारे शेत्र में कई तरह के सकारात्मक बदलाव देखने को सरूर मिलेंगे और अब आपका जीवन पूरी तरीके से बदल जाएगा भावनात्मक निर्णय ले सकते हैं आप लोग विकास के कई योजनाय आप लोग बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं और अब जो बदलाव हो रहे हैं वो बदलाव आपके लिए काफी ज़्यादा शुब रहने वाले हैं मिथुन राशी बना दे आप लोगों को भाविश्य आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व रख रहा है इस समय आप अपने भाविश्य को लेकर जो भी योजनाय बना रहे हैं वो योजनाय सफल होने वाली हैं करक राशी की अब हम बात करेंगे तो करक राशी वाले लोगों के लिए आज का दिन बेहत शुब बताया जा रहा है अब सुख सम्रिद्धी में व्रिद्धी हो रही है और अब आप लोगों को लाव और उन्नती के कई मौके मिल सकते हैं सिंग राशी सिंग राशी के जातकों के लिए ये कहा जा रहा है कि अब आपके काम की प्रशनसा की जाएगी आर्थिक स्तिती काफी जादा मजबूत हो रही है और अब आपके लिए ये समय काफी जादा भाग्यशाली साबित होने वाला है चलिए बात करते हैं कन्या राशी के बारे में कन्या राशी वाले लोगों को अब अपने जीवन में कई तरह के परिवर्तन ज़रूर देखने को मिलेंगे और अब इन्हें अपने जीवन में धनकी कोई कमी नहीं होने वाली है तुला राशी तुला राशी वाले लोगों को आज कारे शेत्र में शुब समाचार की प्राप्ती हो सकती है आज आपके अंदर एक अलग ही उत्साह देखने को मिले का जोकी आपके लिए काफी ज़ादा फायदे मंद रहने वाला है व्रिष्चिक राशी वाले लोगों की आय में व्रिद्धी हो सकती है अब दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की आप लोगों को मिलने वाली है और अब जिन लोगों के उपर कर्द है वो अपना कर्द चुकाते हुए नजर आ रहे हैं धनु राशी की अगर हम बात करें तो धनु राशी वाले लोगों को बहुत साल लाभाश के दिन मिल रहा है और बहुत सी चीजों में आज आपको फायदा भी होता हुआ दिखाई दे रहा है इसी के साथ आपकी एच्छत तीवर हो रही है और आज आज आप किसी चोटी सी क्यातरा पर भी जा सकते हैं मकर राशी मकर राशी वाले लोगों का भर्ट सपना पूरा हो रहा है नए लोगों से मिलना आपके लिए दिल्चस्प रहने वाला है किसी लंबी दूरी के जो आपका संपर्ट थापित हुआ है इसे अब आपको फाय्दा मिलने वाला है कुमभ राशी कुमभ राशी ओरले लोगों के अज के लिए बेहुद्सादा लाबimately क्या है आज आपको मेहनत का फल मिलने वाला है और आप लोगों को काफी जादा तारीफ भी मिलने वाली है चलिए अन्त में बात कर लेते हैं मीन राशी के बारे में मीन राशी वाले लोगों के लिए ये कहा जा रहा है कि आज का दिन इन लोगों के लिए बहुत जादा सामान ने रह झाल झाल